अब यहाँ पर हम लोग क्या कर रहे हैं, कंस्ट्रक्शन एक बार देख लीजिए। हम लोग प्रत्येक को पहले की तरह यहाँ पर भी कंडक्टर हमने लगाया हुआ है। कंडक्टर के ऊपर इंसुलेशन, प्रत्येक कंडक्टर को पेपर इंसुलेशन दिया हुआ है। और पेपर इंसुलेशन देने के बाद अब क्या कर रहे हैं, लीड शीट प्रोवाइड कर रहे हैं प्रत्येक कंडक्टर को, जबकि पहले किसी भी कंडक्टर में हम लोग इंडिविजुअल लीड शीट प्रोवाइड नहीं कर रहे थे। तो इसमें क्या कर रहे हैं, सेपरेट लीड प्रोवाइड कर रहे हैं पेपर इंसुलेशन के बाद, ठीक है। इस कंडक्टर भी डॉटेड ब्लू से दिखाया हुआ पेपर इंसुलेशन और रेड कलर आप देख रहे हैं, ये आपका लीड शीट प्रोवाइड किया हुआ, यहाँ पर भी लीड शीट प्रोवाइड किया हुआ है, ठीक है। और इसके बाद हम लोग क्या करेंगे, एक कॉटन टेप का उपयोग करेंगे। ये आप जो कंबाइंड देख रहे हैं या कॉटन टेप हम लोग यूज़ करेंगे। और इसके बाद पहले की तरह हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर बेडिंग प्रोवाइड किया जाएगा। ये अंदर वाला जो आपका सर्कल दिख रहा है ब्लैक से, ये आपका कॉटन टेप है और उसके ऊपर जो सर्कल दिख रहा है ये आपका बेडिंग प्रोवाइड किया हुआ है। और बेडिंग के बाद पहले की तरह आर्मोरिंग और सर्विंग प्रोवाइड करेंगे। तो इसमें हम लोग को पहले जैसे इसमें हमको बेनिफिट मिल रहा था, इसी तरह यहाँ पर लीड शीट में भी हम लोग को बेनिफिट दो प्रॉफिट मिलेगा। एक तो सेपरेट लीड यूज़ करने से हमारा जो पेपर इंसुलेशन के अंदर वाइड्स होगा वो रिमूव हो जाएगा, दूसरा सेपरेट लीड प्रोवाइड करने से इसकी कूलिंग कैपेसिटी बढ़ जाएगी, यानी ब्रेक डाउन होने की पॉसिबिलिटी घट जाएगी। तो ये आपका सेपरेट लीड टाइप आपका underground cable हो गया, जिसको लगभग 22 केवी से 33 केवी तक हम लोग यूज़ करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट जो हमारा तीसरा टाइप है, पहला belted टाइप, दूसरा स्क्रीन टाइप केबल और तीसरा आपका प्रेशर केबल होता है। तो ये वाला देखने से पहले ये एक डायग्राम देख लीजिए और ये आपको समझ में आ जाएगा। तो यहाँ पर हमने प्रेशर केबल बनाया हुआ, तो प्रेशर जो तीसरा टाइप है underground cable का वो प्रेशर केबल है। प्रेशर केबल में दो टाइप होगा, एक ऑयल फील्ड केबल होगा और दूसरा आपका गैस फील्ड केबल होगा। तो यहाँ पर ऑयल के लिए बनाया और यहाँ पर हमने गैस प्रेशर केबल बनाया। तो पहले ऑयल को समझ लीजिए। ऑयल प्रेशर केबल के अंदर हमने क्या किया हुआ, अब चूंकि रेटिंग बढ़ गई है, यहाँ पर ऑयल केबल को जो प्रीफर किया जाता है वो बियॉन्ड 66 केवी यानी 66 केवी या उससे अधिक, यहाँ तक के 230 केवी तक भी हम लोग क्या करते हैं, ऑयल फील्ड केबल का उपयोग करते हैं या गैस फील्ड केबल का उपयोग किया जाता है। तो अब तक जितना था उसके अंदर सॉलिड सारी चीज़ें हो रही थी, लीड शीट हमारा क्या था सॉलिड, उतना ज़्यादा फ्लेक्सिबिलिटी हमारा नहीं था, लेकिन इन सारे के अंदर फ्लेक्सिबिलिटी ज़्यादा होती है, डायइलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ ज़्यादा होता है, कूलिंग कैपेसिटी ज़्यादा होती है, इसीलिए इसको हायर रेटिंग के अंदर प्रीफर करते हैं। पहले की तरह ही संरचना, सिर्फ थोड़ा सा हम डिफरेंस किया हुआ है। यहाँ पर क्या किया हुआ है, ये जो आप सेंटर पार्ट देख रहे हैं ये कंडक्टर नहीं, अब तक जितना बात हो रहा था कंडक्टर दिखाया था, लेकिन ये सेंटर पार्ट है ये ऑयल डक्ट है, यानी कि यहाँ पर ऑयल पाइप एक स्पायरल टाइप का पाइप होता है, जिस पाइप की सहायता से हमारा क्या होगा, ऑयल सर्कुलेट करेगा, ऑयल फ्लो करेगा, ठीक है। और ये ऑयल डक्ट जो है, ऑयल की पाइप, ये कहाँ आपका रिजर्वायर से कनेक्ट होगा, जहाँ से रिजर्वायर से हम क्या करेंगे, ऑयल को फील करेंगे और यहाँ ऑयल डक्ट जितना underground cable बिछा हुआ होगा उसके अंदर ऑयल डक्ट के अंदर आपका ऑयल सर्कुलेट होगा, ऑयल फ्लो होगा। इसके साथ साथ यदि हमारे पास क्या हो जाता है, ऑयल आपका हीट यानी underground cable के अंदर हीट ज़्यादा हो रहा है लोड के कारण, तो हीट ज़्यादा होगा तो ऑयल एक्सपेंड करेगा, ऑयल फैलेगा और ऑयल फैलेगा तो रिजर्वायर के अंदर जाकर स्टोर होगा, उसके अंदर इतनी कैपेसिटी जगह होती है, ठीक है। इसके अलावा अगर हमारे पास अ, अ, सर्दी का मौसम है, ऑयल आपका कॉम्प्रेस हो रहा है, घट रहा है, जगह कम ले रहा है, यानी एडिशनल ऑयल इसको चाहिए तो वो भी कहाँ मिलेगा, इसको रिजर्वायर से मिलेगा, ठीक है। तो ये ऑयल डक्ट है जहाँ पर ऑयल फ्लो होता रहता है। इसके अलावा लोड के अकॉर्डिंग, लोड अगर ज़्यादा है, हीट ज़्यादा हो रहा है तो ऑयल बाहर रिलीज रिजर्वायर में जमा होगा, और यहाँ पर अगर लोड कम है, ठंडा है, तो बाहर से ऑयल इसके अंदर आएगा, ठीक है। तो ये ऑयल डक्ट हो गया। इसके ऊपर हम लोग क्या किए, ऑयल डक्ट के ऊपर पेपर आपका कंडक्टर लगा हुआ है। ये सारा आपका जो हम लोग स्मॉल सर्किल से दिखाए हुए हैं, ये इसके ऊपर कंडक्टर इस तरह से लगा हुआ होता है, यानी ये डायरेक्ट आपका ऑयल जो डक्ट है इसके ऊपर रखा होगा ताकि आपका हीट डिसिपेशन में इसको फ़ायदा हो। तो ऑयल प्रोवाइड करने से क्या आपको बेनिफिट मिलेगा, ऑयल सर्कुलेट होने की वजह से आपका यहाँ पर बहुत अधिक आपको कूलिंग का बेनिफिट मिलेगा, यानी कूलिंग प्रोवाइड करेगा। हीट डिसिपेशन कैपेबिलिटी जो है इसकी बहुत अधिक होगी। और दूसरा स्पायरल नेचर के होने की वजह से यहाँ पर फ्लेक्सिबिलिटी भी अधिक होगी, ठीक है। तो ये आपका कंडक्टर हो गया, इसके ऊपर पेपर इंसुलेशन हो गया और पेपर इंसुलेशन के ऊपर आपका रेड कलर से ये लीड शीथ हो गया, फिर बेडिंग हो गया और उसके बाद आर्मोरिंग और सर्विंग पहले की तरह, ठीक है। तो ये आपका oil filled cable single core के लिए हुआ, यानी एक कोर सिर्फ है, यानी एक फेज के लिए आपका पॉजिटिव वायर गया हुआ है, एक फेज के लिए दिखाया गया, ठीक है। और सिमिलरली दूसरा भी जो आपका वो भी सिंगल कोर केबल के लिए दिखाया गया है, यानी अगर केवल आर के लिए है तो आर के लिए और वाई के लिए है तो वाई के लिए, बी का है तो बी, यानी अलग अलग है, ठीक है, तीनों अलग अलग। लेकिन ये वाला जो केबल देख रहे हैं आप, ये तीनों आर वाई बी तीनों एक ही जगह पर होगा और इसको हम लोग थ्री कोर केबल कह लेंगे। लेकिन इसको पहले देख लीजिए, सिंगल कोर केबल ये भी है, इसमें और इसमें थोड़ा सा डिफरेंस हमने कर दिया है। क्या डिफरेंस है, यहाँ पर सेंटर पार्ट में ऑयल डक्ट था, लेकिन यहाँ पर ऑयल डक्ट सेंटर में ना देकर हमने क्या किया हुआ है, जो आपका लीड शीथ था इसी लीड शीथ के अंदर हमने चैनल बना दिया, यानी स्मॉल स्मॉल आपका जगह है, चैनल है पाइप के अंदर, जहाँ से ये क्या होगा, ऑयल आपका सर्कुलेट करेगा। तो सेंटर पार्ट में आपका कंडक्टर है और कंडक्टर के चारों तरफ आपका पेपर इंसुलेशन और पेपर इंसुलेशन की जगह पर उसके बाद लीड शीट है, ठीक है। लेकिन ये स्पेशल टाइप का लीड शीट है जिसको ग्रूव शीट कहेंगे। ग्रूव शीट का मतलब इसके अंदर गड्ढा है, छेद है, जहाँ से आपका क्या होगा, जिस छेद को, जिस जगह को हम क्या कर रहे हैं, ऑयल चैनल कर रहे हैं, इसी ऑयल चैनल के माध्यम से क्या होगा, आपका ऑयल सर्कुलेशन का काम होगा। और ऑयल सर्कुलेशन की वजह से क्या होगा, अच्छा एक बेनिफिट और आपको मिलता है ऑयल सर्कुलेशन से, वो क्या मिलता है, दोनों जगह पर आप देखिए, अगर हाई प्रेशर के साथ ऑयल अगर आप इसके अंदर पास करेंगे तो क्या होगा, ये फैलना चाहेगा, क्योंकि हाई प्रेशर के साथ है। और जैसे हाई प्रेशर के साथ ऑयल इसके अंदर आपका सर्कुलेट करेगा तो ये कंडक्टर के ऊपर में क्या है आपका पेपर इंसुलेशन है। ये क्या है, पेपर इंसुलेशन को क्या करेगा, बाहर की तरफ ढकेलेगा, और जिसकी वजह से क्या होगा, अगर इसके अंदर कोई वाइट्स प्रेजेंट है, यानी आपका स्पेयर है, आपका air bubbles bubble air pocket present है, तो वो सारा क्या हो जाएगा, रिमूव हो जाएगा, जिसकी वजह से आपका डायइलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ बढ़ जाएगा। सिमिलरली यहाँ पर भी आपका ऑयल चैनल है, जिसकी वजह से ऑयल चैनल की वजह से प्रेशर पड़ेगा। अगर कोई आपका पेपर इंसुलेशन के अंदर कोई आपका वाइट्स प्रेजेंट होगा तो वो रिमूव हो जाएगा और इसके अंदर क्या होगा, डायइलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ पेपर की बढ़ जाएगी, ठीक है। इसके अलावा आपका ऑयल डक्ट की वजह से आपको कूलिंग भी मिलता रहेगा, तो आप इसको हायर लेवल पर यानी हायर वोल्टेज रेटिंग पर प्रीफर कर पाएंगे। सिमिलरली अगर थ्री कोर केबल की बात किया जाए तो आपका थ्री अलग अलग कंडक्टर दिखाया हुआ है। ये कंडक्टर है आर वाई बी का, और तीनों के ऊपर आपका हम लोग इंसुलेशन दिए हुए हैं, पेपर इंसुलेशन। पेपर इंसुलेशन देने के बाद क्या किया हुआ है, ये आपका यहाँ पर हमने ये ऑयल डक्ट बनाया हुआ है, यानी तीन से अलग हमने ऑयल डक्ट पाइप बना हुआ है, जहाँ से आपका क्या होगा, ऑयल सर्कुलेट होगा ये तीनों से, और आपका कूलिंग प्रोवाइड करने का काम करेगा। साथ ही साथ अगर पेपर इंसुलेशन के अंदर कुछ एयर पॉकेट प्रेजेंट है तो प्रेशर की वजह से वो रिमूव हो जाएगा और आपका इंसुलेशन का डायइलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ बढ़ेगा। और कॉमनली आपका बाहर में क्या, ये आपका लीड शीट प्रोवाइड किया हुआ है। इसके अलावा आपका पहले की तरह आपका आर्मोरिंग और बेडिंग, आर्मोरिंग और सर्विंग आपका प्रेजेंट होगा, ठीक है। तो ये आपका प्रेशर केबल के अंदर ऑयल फील्ड केबल की बात हुई। अब गैस प्रेशर केबल देख लीजिए, गैस प्रेशर के अंदर भी सेम चीज़ है, सिर्फ अंतर यह है कि वहाँ पर ऑयल की जगह आप क्या करेंगे, हम गैस का उपयोग करेंगे। तो ये अब हमने तीन कंडक्टर रेड कलर से दिखा हुआ है, तीन कंडक्टर हमने आर वाई बी दिखाया हुआ, तीनों कंडक्टर के ऊपर आपका पेपर इंसुलेशन लगा हुआ है ब्लैक कलर से पेपर इंसुलेशन। और पेपर इंसुलेशन के बाद आपका क्या है, आ, हमने कॉमन एक क्या किया हुआ है, लीड शीथ प्रोवाइड किया हुआ है, ठीक है। ये लीड शीथ प्रोवाइड क्यों किया हमने, लीड शीथ इसलिए, अच्छा लीड शीथ प्रोवाइड किया है मॉइस्चर से बचने के लिए। लेकिन ये जो आप शेप आप देख रहे हैं नॉन सर्कुलर शेप, अब तक जितना भी लीड शीथ देखा था हमने वो सर्कुलर शेप का था, लेकिन यहाँ पर सर्कुलर शेप का यूज़ नहीं किया जा रहा है। इसका कारण ये है कि ये क्या करता है, एक प्रेशर मेम्ब्रेन्स की तरह काम करेगा। कॉम्पैक्ट हो गया, एक जगह आपका जगह कम हो गया, अगर सर्कुलर रहता तो जगह ज़्यादा ये लेता, लेकिन अगर इस तरह का आप ट्रायंगल टाइप का बना दिया तो कम स्पेस जगह ले रहा है, जिसकी वजह से क्या हो रहा है, ये कॉम्प्रेस कर रहा है, और जितना कॉम्प्रेशन बढ़ेगा उतना हाई प्रेशर के साथ क्या होगा, आपका यहाँ पर गैस फिल होगा, और हाई प्रेशर की वजह से ये क्या करेगा, कूलिंग प्रोवाइड करेगा। तो ये आपका क्या है, लीड शीथ है, इस तरह का नॉन सर्कुलर शेप का, और इस, इस non circular shape lead sheath के अंदर ही क्या करते हैं, कंडक्टर रखा हुआ है, और इसके चारों तरफ हम लोग क्या करते हैं, आपका नाइट्रोजन गैस प्रोवाइड करते हैं। ये डॉटेड से दिखाया, यानी कंडक्टर के चारों तरफ नाइट्रोजन गैस भरा हुआ होगा, और इस नाइट्रोजन की वजह से क्या होगा, यहाँ पर कूलिंग प्रोवाइड होगा, और आपका आ, कूलिंग प्रोवाइड होने की वजह से हीट डिसिपेशन कैपेसिटी बढ़ेगी, और साथ ही साथ हाई प्रेशर की वजह से आपका जो एयर बबल्स होगा वो रिमूव होगा, और ओवरऑल आपका डायलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ बढ़ जाएगा, और हायर वोल्टेज रेटिंग पर ये काम करेगा, ठीक है। इसके अलावा ओवरऑल जो आप देख रहे हैं बाहर में ये आपका क्या लगा हुआ है, बेडिंग लगा हुआ है, और यहाँ पर जो खाली जगह आप देख रहे हैं इसके अंदर क्या भरा हुआ है, फीलर भरा हुआ है, या और कहीं पे आप देख लीजिए खाली जगह जहाँ पर भी रहता है वहाँ पर हम फीलर भर देते हैं। और फीलर का मतलब होता है जूट मटेरियल, यानी जूट मटेरियल आपका कॉटन टाइप का कोई मटेरियल होगा जिसको खाली जगह में भर दिया जाता है ताकि आपका ये मैकेनिकल क्या हो जाए, बैलेंस हो जाए और ये आपका अपनी जगह से हटे नहीं, ठीक है। तो ये आपका डिटेल में underground cable का क्लासिफिकेशन हो गया। आई होप आपको ये सारी बात समझ में आई होगी। अगर हमारे इस चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए एंड अपने फ्रेंड को शेयर कीजिए। और आपको कैसा लगा ये वीडियो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। Thank you.